हाँ जी बच्चों, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को, ये क्या दिया गया आपको, find the magnetic field at O. तो अब इसमें आपको ओ पॉइंट के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। तो सबसे पहली बात तो आप इस अरेंजमेंट को समझें। This is a three D arrangement. कैसा थ्री डी अरेंजमेंट है आप इमेजिन कर सकते हैं। इट इज़ लाइक, देखो ये दो इसी तरह के करंट कैरिंग रिंग्स हैं, एक रिंग इस जगह पर रखा गया है जिसकी वजह से आपको इस पिन पॉइंट के ऊपर निकालना है मैग्नेटिक फील्ड। दूसरा इसी तरह का एक रिंग जो है इसके बिल्कुल नीचे कुछ इस जगह पर इस त-, इस तरह से रखा गया है। ओके, तो आप इमेजिन कर सकते हैं इसको थ्री डी स्ट्रक्चर को आप, ओके, तो दो, दोनों का ही रेडियस जो है आर है और आपको आर डिस्टेंस के ऊपर ही पॉइंट रखा गया है, रेडियस के जितने ही पॉइंट डिस्टेंस के ऊपर ही पॉइंट रखा गया है। करंट की डायरेक्शंस को अगर हम देखें तो करंट की डायरेक्शंस जो है कुछ इस तरह से दी गई है हमारे को इस अपर, अपर लूप के अंदर। तो डायरेक्शन क्या हो जाएगी इसके अंदर, आउटवर्ड गोइंग। तो मैं इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बनाना चाहूँ तो वो इस जगह पर आ रही है। ओके, सिमिलरली इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमको कुछ इस तरह से दी गई है तो it is also like this. आपको जो है क्या करना है, मैं बी वन निकालना है, बी टू निकालना है और उनका वैल्यू निकाल के उनका वेक्टर सम कर देना है, that's all. अब बी वन और बी टू निकाले कैसे, हमें पता है एक सर्कुलर करंट कैरिंग लूप की वजह से एक्सिस के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, that is equal to B one अगर मैं निकालना चाहूँ तो म्यू नॉट आई बाय में two times R square plus A square की power three by two divide into A का स्क्वायर। यहाँ पे ए क्या होता था, ए जो था यहाँ पर हमारा A was the radius of the circular loop, okay, जिसकी वैल्यू कैपिटल आर के इक्वल ही दी गई है यहाँ पे। आर क्या होता था, distance from the centre to the point, तो वो हमें वो भी आर दिया गया है। तो here A is equal to capital R, circle का रेडियस ए जो है उसको हमारे को आर के इक्वल ही दिया गया है, तो वैल्यू को पुट करना है हमें, आंसर हमारा निकल जाएगा। तो therefore B one is equal to mu naught I A square divided by two times R square plus R square यानी कि टू आर स्क्वायर की पावर थ्री बाय टू। अब, अ, टू की power three by two into R का क्यूब, सॉरी ऊपर भी हमारा ए की जगह हमने are he put करना है, तो यहाँ पे पुट कर दिया हमने। अब इसको जो है हमें सिंप्लीफाई करना है, तो कैसे करेंगे, B one is equal to mu naught I R square into two into two की power three by two into R का क्यूब आ गया। ओके बच्चों, तो अब जो है इसको सिंप्लीफाई कर लें, म्यू नॉट आई बाय में, अ, टू की पावर थ्री बाई टू को हम लोग फोर रूट टू लिख सकते हैं, अ, पूरा मल्टीप्लाई करने के बाद इसे, तो आर स्क्वायर से आर क्यूब कैंसिल हो गया तो वो आर बच गया। तो this is the magnetic field due to one such loop. Okay, B one आ गया। इसी तरह से सिमिलरली बी टू की वैल्यू भी सेम आएगी, तो सिमिलरली क्योंकि सब वैल्यूज तो सेम ही है ना। B two is also equal to mu naught I by four root two times R. Total magnetic field हमको वेक्टर सम निकालना है ना बच्चों, तो देयरफॉर टोटल में ये आ गया बी वन आ गया आपका, ये, ये आ गया आपके पास बी टू। अब टोटल मैग्नेटिक फील्ड आपको निकालना है B, B is equal to under root B one square plus B two square which is equal to root two times B one, क्योंकि B one is equal to B two same है दोनों। ओके, तो root two times B one आ गया, वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, root two times mu naught I by four root two R, root two से रूट टू कैंसिल हो गया आपका, mu naught I by four R, ये आ गया आपका आंसर। जस्ट लाइक इस तरह से कि जैसे magnetic field due to a circular semi circle की वजह से, ओके, तो हमारा उस टाइम पे भी सेम आया था, इस टाइम पे भी सेम ही आ रहा है, डायरेक्शंस अलग।